अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज ही हम बनाने लगे हैं दो किस्म के पकौड़े, आलू और बैंगन के। क्रिस्पी किस्म के पकौड़े बनाएंगे और बेसन प्री मिक्स बना के कैसे रख सकते ताकि हमें डेली डेली एक ही काम ना करना पड़े। पहले से बेसन तैयार होगा, जस्ट पानी डाल के घोलेंगे, काम आसान हो जाएगा। ये जी आधा किलो बेसन है, अच्छी तरह से छान लेंगे क्योंकि इसके अंदर लम्स होते हैं, वो गुठलियाँ होती हैं। जिस टाइम पे आप घोलते हो बेसन को पकौड़ों के लिए तो उसके अंदर ना मोटी मोटी डली आती है, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, ठीक है। तो अच्छी तरह से छान लेंगे बेसन को। आधा किलो बेसन था, टू टीस्पून भर के डालेंगे नमक के, टू टीस्पून मोटी वाली अजवाइन इस्तेमाल करेंगे, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पकौड़े में। थ्री टीस्पून दरदरा कुटा हुआ सूखा धनिया, एक टीस्पून भर के इसके अंदर डालेंगे ज़ीरा पाउडर, एक टेबलस्पून भर के लाल मिर्च का पाउडर और टू टेबलस्पून भर के इसके अंदर डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। कुटी हुई लाल मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पकौड़े के अंदर। स्टोर करने का तरीका यह है कि किसी भी एयर टाइट बॉक्स के अंदर डाल के इसको रख दो। Now you are good to go. जितना आपको चाहिए थोड़ा सा बेसन निकालो, उसको घोलो और जनाब आपका पकौड़ों के लिए मिक्सचर रेडी है। अब मैंने ले लिए हैं तीन टेबल स्पून भर के बेसन मिक्स के। साथ ही इसके अंदर फ्रेश वाला धनिया डालेंगे ताकि कलर इसका बड़ा प्यारा आए पकौड़ों के अंदर। साथ ही इसके अंदर डाल देंगे पानी। इसका स्मूथ सा पेस्ट हमने बनाकर तैयार करना है। ये बहुत ही प्रो टिप है अच्छे पकौड़े बनाने के लिए कि आपका बेसन अच्छा घुला होना चाहिए, ठीक है। और ये इसकी थिकनेस होनी चाहिए कि जब आप उंगली के ऊपर बेसन लगाओ तो आपकी उंगली के ऊपर ठहरना चाहिए। इसका मतलब ये होता है कि जब आप इसके अंदर कोई भी pakora डिप करोगे ना तो वो बेसन इसके ऊपर ठहरेगा। सबसे पहला काम पकौड़े बनाते हुए ये करना होता है कि जो बेसन है उसको घोल के साइड पे रख दो ताकि उसको टाइम मिल जाए अच्छी तरह से, उसमें से लेस निकलती है बेसन में से, तो लेस निकलने का टाइम मिलना चाहिए उसको। नेक्स्ट जो भी आपको वेजिटेबल्स चाहिए उसको कट कर लेंगे। बारीक बारीक कतले काटने हैं आलू के। आलू का कतला इतना बारीक होना चाहिए कि जो आपकी नाइफ़ है ना वो उसके नीचे से नज़र आए। अगर आप वो कटर का यूज़ करते हो तो उसके अंदर जो आलू है ना वो बहुत ज़्यादा बारीक हो जाते हैं, तो वो पापड़ जैसे आलू बनते हैं, तो वो मज़े के नहीं लगते। थोड़े से मोटे रखेंगे, थिकनेस इतनी होनी चाहिए कि बस नाइफ़ नज़र आए, इतना आपने कॉन्सेप्ट समझना है। साथ ही बैंगन कट कर लेते हैं, लेकिन जो बैंगन होता है ये थोड़ा सा थिक रखा जाता है। इसकी थिकनेस मैं आगे आपको दिखा देती हूँ। इसका इतना मकसद होता है कि जब pakora बन के तैयार हो ना बैंगन का, तो उसके अंदर से वो स्मूथ सा क्रीमी सा टेक्सचर आना चाहिए। अगर आप बहुत बारीक कर दोगे बैंगन को तो वो बिल्कुल पापड़ हो जाएगा, उसका बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा pakora, ठीक है। अब जनाब क्या तरीका है कि हम इसको मज़ेदार सा चटपटा बना सकते हैं। सारे बैंगन के कतले सीधे सीधे रखेंगे और इसके ऊपर हम ढेर सारा चाट मसाला डालेंगे। यकीन करें इस स्टेप से आपके बैंगन के पकौड़ों का जो फ्लेवर है ना वो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। एक दफ़ा आपने इस तरह से ज़रूर बना के ट्राई करना है, आपको बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह। ये जी अब सारे कतले ऊपर नीचे करके रख देंगे। इससे एक और फ़ायदा भी होता है कि जो बैंगन है ना वो काला नहीं होता, क्योंकि चाट मसाले में नमक होता है और जो बैंगन होता है वो ऑलरेडी नमक लगने की वजह से ना अपना पानी रिलीज़ करना स्टार्ट कर देता है। सारे का सारा चाट मसाला इसके ऊपर कोट हो जाता है और हमारे जो बैंगन के पकौड़े हैं वो बहुत मज़े के चटपटे से बन के तैयार होते हैं। ये जी आप चेक कर लो, इतनी थिकनेस होनी चाहिए बेसन की। अब एक ड्रॉप बेसन का डाल के चेक करेंगे, बेसन नीचे जाते साथ ही ऊपर आ जाएगा। ये सबसे बेस्ट तरीका होता है चेक करने का कि आपका बेसन सही से घुला हुआ है और जो ऑयल का टेम्परेचर है वो बिल्कुल परफेक्ट है।
आपने बेसन को थोड़ा सा डाल के चेक करना है, जैसे ही वो ऑयल में नीचे जाएगा ऑयल खुद से उसको ऊपर वापस भेज देगा। ये परफेक्ट तरीका होता है चेक करने के लिए कि आपका ऑयल, हीट और बेसन तीनों चीज़ें परफेक्ट हैं पकौड़े तलने के लिए। अब जनाब डिप करते जाएंगे और एक्सेसिव जो बेसन है उसको रिमूव करके हम इसको फ्राई करते जाएंगे। पहले से इस पॉइंट तक डन करके रख सकते हो कि अभी फुल डन नहीं हुए पकौड़े, सिर्फ इतनी इसके अंदर कसर रह जाती है कि जब आप दोबारा से इसको ऑयल या घी के अंदर डालो तो उसके ऊपर कलर भी आ जाता है, वो गर्म भी हो जाते हैं और दोबारा से क्रिस्पी भी हो जाते हैं। और आप चेक कर रहे हो कि कितने ज़बरदस्त फूले फूले हमारे बैंगन के पकौड़े बन के तैयार हुए हैं। आपने इसका ध्यान यही रखना है कि ओवर कोट नहीं करना आपने इसको। जिस टाइम पे आपने बैंगन को डिप करना है बेसन के अंदर तो आपने इसको साइड से ज़रूर से छटक लेना है ताकि जो उसका एक्सेसिव बेसन है वो उसके ऊपर से उतर जाए। ये जी मज़ेदार से बैंगन के पकौड़े तैयार हैं। अब बारी आ गई है aloo ke pakode बनाने की। अब सबसे आसान काम यही है कि अगर आपके लिए बेसन कम या ज़्यादा हो रहा है तो आप जस्ट उस बेसन प्री मिक्स के अंदर से थोड़ा सा बेसन निकालो, उसको पानी के अंदर घोलो और आपके पकौड़े दोबारा से बनने के लिए तैयार हो जाते हैं। इतने बेसन के लिए जो स्पाइसेस मैंने आपको बताए हैं वो बिल्कुल परफेक्ट है। आपको बिल्कुल भी कोई एक्स्ट्रा मसाला नहीं डालना पड़ेगा, आपको कोई सोडा डालने की ज़रूरत नहीं है। आप वैसे ही देख रहे हो सोडे के बगैर ही हमारे पकौड़े बहुत अच्छी तरह से फूल रहे हैं, क्योंकि अच्छे पकौड़े बनाने के लिए दो ही टिप्स चाहिए होती हैं। एक, आपका बेसन बहुत अच्छी तरह से घुला हो और दूसरा, आपका जो ऑयल है उसका टेम्परेचर सेट होना चाहिए। अब देख रहे हो आप जिस तरह जिस तरह डालते जा रहे हो खुद ब खुद से पकौड़े फूल रहे हैं। माशाल्लाह कलर चेक करो कितना ज़बरदस्त है। ये जी हमारे मज़ेदार आलू के क्रिस्पी किस्म के पकौड़े बनके तैयार हो चुके हैं। ये थी जी आज की रेसिपी। मैं उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो मसला कर दें, कभी प्यारा सा कमेंट छोड़ दें, कुछ पूछना है तो पूछ लें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना आपने नहीं भूलना। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।